उत्तर बिहार का लगभग हिस्सा डूबा हुआ है और सबसे बड़ी आपदा ये है कि जो हिस्सा जल्दी डूबता नहीं था वो भी डूबा हुआ है। उस दिन हमारी टीम ने पहले आपको वैशाली जिले के विभिन्न हिस्सों में खासकर सलेमपुर हुसैनपुर के डूबे हुए इलाकों की ग्राउंड रिपोर्टिंग दिखाई थी और बताया था कि विपदा कितनी विकराल है। हमने वैशाली जिला के बीडीओ से बात करने की कोशिश भी की थी। खबर के माध्यम से हमारा उद्देश्य स्थानीय प्रशासन को वहां के लोगों की समस्याओं से अवगत कराना था, जिसमें हमारी टीम को आपके सपोर्ट के माध्यम से काफ़ी हद तक सफलता मिली है। आपने उन वीडियोज़ को देखा और उसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया, जिससे वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सका और समस्या उजागर हुई और प्रकाश में आई, जिसके कारण वैशाली जिले की डीएम हरकत में आ चुकी हैं और वो जगह जगह पर दौरा कर रही हैं। वैशाली जिले की जिलाधिकारी यानी डीएम खुद बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में खासकर पातेपुर प्रखंड में बाढ़ प्रभावित हिस्सों का दौरा करने पहुंची और विस्तार से इसका जायजा लिया। साथ में जिले के कई आला अधिकारी और जनप्रतिनिधि भी मौजूद रहे। इस मौके पर राहत बचाव कार्य के बोर्ड के जरिए भी डीएम ने इलाके का निरीक्षण किया और तत्काल जरूरी निर्देशों को जारी किया ताकि लोगों को जल्द से जल्द राहत पहुंचाई जा सके।
अभी तक कुछ भी वितरण नहीं करवाए हैं। डेली सूची बना के हैं, डिस्टेंस बना के खड़ा हुआ है, लेकिन कोई
नहीं किए हैं ना, सुनिए ना, रफू नहीं, सुनिए।
नहीं कहा किए ये रफू मत कीजिए,
अब हमारे यहाँ है 3755 आदमी विस्थापित गधों में, इसका सूची बन चुका है सर, जो बाहर है घर से। आप पोलोथीन सर आप उपलब्ध कराए हैं 600, और लोग तो सब बारिश हो जाता है मैडम, सारा त्राहिमाम हो जाता है।
जैसे यहाँ पे अभी हम लोग घूम के आए हैं, 6 नंबर 8 नंबर वहाँ जो रह रहे हैं, तो उन लोग को पोलोथीन नहीं बटा है।
जी। हाँ हाँ, नहीं मिला, आगे ना लिखवाए हैं सर आपको।
नहीं मिला है अभी तो रोड पर गए ही नहीं इधर से रोड पर जाती तो दोसर।
तो दोस्तों फोन उठाइए और अपने आसपास की जन समस्याओं की वीडियो बनाइए और हमें उसके डिटेल के साथ व्हाट्सएप कीजिए। आपकी जन समस्या को, आपकी किसी भी समस्या को हम दिखाएंगे अपने चैनल से। बाकी कमेंट्स में अपनी राय बताइए और Prakashvaani को Subscribe कीजिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए ताकि लोग इस खबर से खुद को आंक सके, इस खबर से खुद को जोड़ सके और समस्याओं को देख सके। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। नमस्कार। तो दोस्तों Prakashvaani को Subscribe कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। अगर ये खबर आपके मतलब की है तो इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।